तो आज मैं बना रही हूँ लाइट और मज़ेदार sweet corn soup. तो सबसे पहले हम लेंगे आधा कप फ्रेश sweet corn. इसे हमें बिना बॉईल किए ही लेना है और आधा कप पानी डालकर इसकी पेस्ट बना लेंगे। अब एक पैन में हमने जो sweet corn की पेस्ट बनाई थी उसे छान लेंगे ताकि जो थोड़े बहुत कॉर्न के छिलके हैं वो निकल जाए। अब फ्लेम को मीडियम टू हाई करके हम इसमें डालेंगे ऑलमोस्ट एक लीटर जितना पानी और इसी में ही हम डालेंगे one fourth cup French beans, one fourth cup बारीक कटी हुई पत्ता गोभी और three fourth cup sweet corn डालकर इसे मिक्स कर देंगे। आप सब्जियों का प्रपोर्शन अपने हिसाब से ऊपर नीचे कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे नमक, आधा टीस्पून काली मिरी पाउडर और दो टीस्पून चीनी डालकर सभी को मिला लेंगे। चीनी डालने से क्या होगा कि sweet corn का जो अपना मीठा फ्लेवर है वो उभर के आएगा, जिससे soup बहुत ही बढ़िया बनेगा। अब इसे कम से कम पाँच से छः मिनट तक मीडियम टू हाई फ्लेम पर बॉईल कर देंगे। ऑलमोस्ट छः से सात मिनट हो चुकी है और अब ये जो फोम ऊपर आया है इसे हम थोड़ा निकाल देंगे। आप चाहे तो इसे रख भी सकते हैं। और हाँ, अगर आपको पतला soup पीना है तो ये एकदम तैयार है, पर अगर आपको होटल जैसा थोड़ा थिक soup पीना है तो यहाँ पर मैंने ढाई टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर में दो से तीन चम्मच पानी मिक्स कर दिया था और पतला सा स्लरी बना लिया है। तो अब इसे थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करते जाएंगे और मिक्स कर देंगे। कॉर्नफ्लावर ऐड करने के बाद soup को हमें कम से कम एक से दो मिनट तक बॉईल कर लेना है ताकि कॉर्नफ्लोर का जो कच्चापन है वो निकल जाए। दो मिनट के बाद आप देख सकते हैं soup बनकर एकदम तैयार है। तो अब फ्लेम ऑफ कर देंगे और soup का टेस्ट डबल करने के लिए यहाँ पर लेंगे एक टेबलस्पून butter और ये मेल्ट होने पर इसे गरम-गरम ही सर्व कर लेंगे। तो आप ये लाइट और मज़ेदार sweet corn soup ज़रूर ट्राई करना। I am sure आप सभी को बहुत पसंद आएगा।